अस्सलाम अलेकुम वीवर्स और तुड़े टॉफिक इस फ्लेट इन पाकिस्तान 2022 आप देख सकते हैं कि यह इसे मैं लेख चुका हूँ इसका बाकाइदा इंट्रोडक्शन है इंट्रोडक्शन में होग संटेंस सपोर्टियो संटेंस तीसी स्टेड तीसी संटेंस पिर इसम परिग्राफ वन जो सपोर्टियो परिग्राफ है पिर परिग्राफ टू जो यह भी सपोर्टियो परिग्राफ है परिग्राफ त्री यह भी आपका सपोर्टियो परिग्राफ है परिग्राफ फो यह भी सपोर्टियो परिग्राफ है परिग्राफ फाइफ यह भी सपोर्ट इसमें कम असकम सेवन पेरिग्राफ होने चाहिए बश्मूलियत इंट्रोडक्शन और कंक्लोजन तो यह जो ऐसे हैं इसमें जो कुछ भी है तो वो इस उसका डांचा यही है तो अगर हम कोई भी इसे किसी भी लेवल पर लेकिंगे तो अगर इसके लिए बाकेदा फाउंडेशन हो यानि आउटलाइन हो तो लेकना बिलकुल असान होगा लेकना बिलकुल असान होगा तो आप देख सकते हैं कि जो इंट्रोड़क्री प्रिग्राफ है उसमें में जो है यानि फ्लड इस वन अदा केटास्टरापी और कलेमेटी जावका नाट उनली है डिवस्टेटेटेट their lives and property in the past but also in the present imaginably although the present days man has made great progress in his attempt to conquer nature but remains helpless against the natural force force flood. तो यह हुक दिया है यह मैंने हुक कर दिया है ठीक है इसी तरह जब भी आप लेकोगे तो हुक संटेंस हो संटेंस है जो जिस पर जो सपोर्टिव संटेंस इस इंट्रोड़क्टी पर ग्राप में होंगे जो तीस स्टेट में के लिए रास्ता हमवार करेंगे तो वो इसके बैस पर होंगे तो देखो वो हुक हो गया पिर आगे केते हैं डवेजिस प्राट बाउट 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 आलवर दे वर्ड इन बुल्ग इवन दे पर दे टाइम बीन बट दे फ्लेट्स हैव फालन तो पाकिस्तान लाट इन फिक सक्सेशन तो यह आप देख सकते हैं के यह एक ट्रांदिशनल डिवाइस हो गया के मैंने तोड़ा सा रास्ता हमवार कर दिया के जो मदमून होगा तो पाकिस्तान में फ्लेट पर हैं यह एर इन जेनरल बट इन 210 टीटू इन पाकिस्तान हैस बीन रोन वाइ रिवेज इस अफ्लेट बिंग ए कट्री शी है नाज रिस्टोर इन रहेविलेटिट दे लासेश एंड इमेजिस कास बाइ 2010 प्लेट धर रिस्ट प्लेट बाट ब्राट आउट इमेजिस मोर न तो त तर द sono टेशिस स्टेटमेंट है और इस पर मेरा पूरा प्रिग्राफ होगा यह पूरा मजमुन जो है वो इस पर है अजए हाप प्रक्रब है फीक्टार है पीकम रूइन The people have no shelter to live in, they have no food to eat, but the government and the philanthropists from outside Pakistan and inside Pakistan are busy to contribute their part to flood victim in flood victim areas and show their humanistic sympathies with the flood-seeking people. But the heavy responsibility falls on the shoulder of the present government to be neutral and play her positive role in the rehabilitation and taking out the flesh-taken people from the pathetic situation into a prosperous condition. ये वित्लिस स्टेटमेंट है इस तो ये जो लेवल है बहुत बड़ा लेवल है इस लेवल में अगर कोई ग्रेजुवेशन का स्टूडन हो या कोई एउन सीजिस वाला भी अगर इस पर एटम करे तो इससे तोड़ा ज़्यादा डेटा जमा करे तो इसके लिए कोई मश्कील नहीं तरीका से हम होगा तरीका से हम होगा ये कमस कम अजार के उपर अलपास होंगे तो ये तरीका होगा बेहतर से बेहतर तरीका है तो ये तो इंट्रोड़क्टी फिरिग्राप इसके बाद मेरा पहला पिरिग्राप जो है वो काजिस पर मबनी है और उस पे मैंने जो हाते ह हाकासिस हैं वो रिप्ली डिसकेस किये हुए है ठीगे इसके बाद जो है यह जो इसके impact होंगे के इसके किया किया नुक्सानात हैं तो तोड़ा बहुत जो है ना वो data भी लिख चुका हूँ तो इस paragraph में यानि इसके impact है पिर यह जो दूसरा paragraph जो आपको नजर आ रहा है इस से पहले यह जो paragraph है devastating floods तो इसमें यहां तक यह एक paragraph हो गया यानि हम कह सकते हैं the floods have fall of the country the economy of the country पिर यह जो paragraph है the world knows the reality that Pakistan has been devastated and its calamity hit for the union to the यह जो तो इसमें दुनिया का जो रोल है कि इस वक्त पाकिस्तान के साथ जो है ना और पाकिस्तानी अवाम के साथ उनकी जो हमदर्दियां है तीके वो किया है तो यह एक और paragraph हो गया तीके इसके साथ जो है यह एक और paragraph जो आपको red color में नदर आ रहा है the people of Pakistan के पाकिस्तानी अवाम के और पाकिस्तानी अदारों के और पाकिस्तानी यह सद्दान यह पाटों की क्या रोल रहा तो वो भी एक अलग paragraph में ने लिया है तीके तो इसके और नो यह जो है ना के इसके लिए किया किया करना चाहिए कि इससे हम बचे वो suggestion किया है किया हम plan करे कि हम जो है next time में उनसे बचे तो यह जो है आप देख सकते हैं यह एक paragraph है ठीके और इस paragraph में यह तफसील से discuss किया गिया है कि क्या किया करना चाहिए it is known to everyone that Pakistan is no exception to the ravages of threat which affect almost the country each year much can be done to relieve their impact on the lives of people dam can be constructed to control and divert the flash towards useful channels river embarkment can be raised to prevent overflow of river water which can be utilized entire of scarcity so scarcity water what is need what is needed is a prevention plan by the government तो यह water इसके साथ यहां पे है तो what is a prevention plan by the government which will make these annual deathfall occurrence in addition the government should fix तो यह चीज़े जो हैं यह एक और paragraph रहा पिर यह जो है ना एक दूसरा paragraph है कि इसके बाद जो rehabilitation कराएंगे और यह जो नुक्सानात हुए हैं और इसके अगर हकूमत काम करें तो इसके लिए क्या है तो यह एक और paragraph है यह टारी यह जरु वरी पर यह ृूच्छलिए पाद श्रीव पक स्वेरा है तो यह जो यहां धर फार दीज्य व्रेकिश प्रफेश पर जीजरे कर श्रीव तो यह जो कर आपैस प्रेशली यह जो अवरे प्रेंश्ट इंसे लिए खर ओंधने बेस्टे अजिक्ने आग का and M&A's and MPA's hostels it is the holy trust with them of the people this is the right of the flood victims if not used properly one day the donor may not donate although they are to be appealed again and again their holy spirits should be appreciated not to be affected तो ये एक संड एक प्रिग्राफ दिया है आहर में और इसके बाद जो है ये कंक्लूजन है पाकिस्तान is the land of the brave they can face man-made destruction but they have not power to choke the power of the powerful king they the lives of our forefather and the story of the world showed that passion is the best option against natural इसी तरा ये उसका जो है क्या है ये कंक्लूजन हो गया एके बीज में कुछ संटेंस जब हमने ये पॉन्ट को बढ़ा कर दिये था तो अपनी जगह से हट गए हैं लेकिन उमीद है कि आप इसको समझेंगे और जब आप इस महनून को लिखोगे तो आपको खुद बहुत पतजरेगा कि ये संटेंस जो है ये उसका पाड़ है तो जब हम इसको पॉन्ट को बढ़ा कर रहे थे कंप्यूटर ने तोला सा इसको मसला कर दिया लेकिन उमीद है कि समझने में thank you very much